हमने Bollywood, साउथ और Hollywood फ़िल्मों में बहुत सारे कार दृश्य देखे हैं, जहाँ कार डूब जाती है या भारी बारिश होती है और बाढ़ के कारण एक व्यक्ति कार के अंदर फंस जाता है। आपको लगता होगा ये सब नकली है। नहीं, ऐसी घटनाएँ होती रहती है। क्या आप जानना चाहते हैं कि ऐसी स्थिति में कैसे सुरक्षित रहे? मैं आपको बताता हूँ। यदि बारिश हो रही हो या बाढ़ आ गई हो और आपकी कार डूबने वाली है तो ये कुछ महत्वपूर्ण काम है जो आपको करने चाहिए। यदि आपकी कार किसी जलाशय में प्रवेश करने वाली है तो प्रभाव के लिए खुद को तैयार रखें, हैंडल को पकड़ ले। आगे क्या करना है? घबराए नहीं, क्योंकि इससे ऊर्जा कम हो जाती है। मजबूत बने रहिए, शांत और सकारात्मक रहिए, आराम से और सामान्य रूप से सांस ले, कार को पकड़ ले। अगर बाहर पानी का स्तर बढ़ जाए और वह आपकी कार में घुसने लगे तो क्या करें? आप सभी सोच रहे होंगे कि आप लॉक खोलकर भाग सकते हैं। नहीं, अगर आप दरवाज़ा खोलेंगे तो पानी कार के अंदर घुस जाएगा। दरवाज़ा मत खोलिए। पानी के दबाव के कारण आप दरवाज़ा नहीं खोल सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो कार में पानी भर जाएगा। सबसे पहले करने वाली बात यह है कि हर किसी को अपनी सीट बेल्ट खोल लेनी चाहिए। शांत रहिए। ज़्यादातर समय पानी कार की खिड़कियों और उसके कामकाज को जमा कर देता है। फिर क्या करें? निकलने के रास्ते हैं। आप खिड़की तोड़ने और फिर खिड़की से भागने के लिए कांच तोड़ने वाले उपकरण का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई टूल्स नहीं है तो दूसरा विकल्प भी है। कार की सीट में से एक का हेडरेस्ट, ये देखिए, हेडरेस्ट निकाल दीजिए और खिड़की तोड़कर भागने के लिए इसका उपयोग करें। वैकल्पिक रूप से यदि आपके पैर पर्याप्त मजबूत है तो आप खिड़की को तोड़ने और भागने के लिए अपने पैरों का उपयोग कर सकते हैं। आप या तो सुरक्षित रूप से तैर सकते हैं या पानी में चल सकते हैं, लेकिन यदि आप तैरना नहीं जानते हैं तो एक बैकअप योजना तैयार रखें। सुरक्षित रूप से तैरने के लिए इन्फ्लेटेबल फ्लोट का उपयोग करें। आप सभी ने डूबती कार से बचने के महत्वपूर्ण बिंदु देखे। अपने मित्रों और परिवार को बचने की योजना अवश्य समझाइए। इन सुरक्षा उपकरणों को तैयार रखें ताकि किसी भी स्थिति में आप तैयार रहे। एक और महत्वपूर्ण बात, अपनी कार में शीशा तोड़ने वाला एक उपकरण रखिए। इसे अंदर कहीं ना रखिए क्योंकि हमें इसे ढूंढना होगा और वो खो भी सकता है। आसान उपयोग के लिए बेहतर होगा इसे रियर व्यू मिरर के पास लटका दीजिए। सरल। तो इन्हें याद रखिए और फॉलो ज़रूर कीजिए।